लता मंगेशकर के अंतिम संस्कार के मौके पर उन्हें श्रद्धांजलि देने पहुंचे अभिनेता शाहरुख खान ने जिस तरह से वहां दुआ की, इसे लेकर socialmedia पर bjp के एक पदाधिकारी ने सवाल उठाया, जिसकी काफी आलोचना हो रही है। रविवार शाम को मुंबई के शिवाजी पार्क में लता मंगेशकर की अंत्येष्टि से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई शख्सियतों ने पार्थिव शरीर के पास जाकर प्रार्थना की थी। शाहरुख वहां अपनी सेक्रेटरी पूजा ददलानी के साथ पहुंचे थे। एक ओर जहां शाहरुख के हाथ दुआ के लिए उठे हुए थे, वहां पूजा ददलानी हाथ जोड़कर लता जी को श्रद्धांजलि दे रही थीं। शाहरुख खान ने दुआ के अंत में नीचे झुककर मास्क हटाकर पार्थिव शरीर की ओर फूंका। इसी को लेकर की गई एक टिप्पणी ने ट्विटर पर बहस छेड़ दी। bjp हरियाणा के IT cell के प्रभारी अरुण यादव के ट्वीट ने इस विवाद को और हवा दी। उन्होंने श्रद्धांजलि देते शाहरुख खान का वीडियो शेयर करते हुए लिख दिया, क्या इसने थूका है? उनकी फूंक को थूक का नाम देकर लोग शाहरुख को ट्रोल करने लगे। हालांकि एक दूसरा तबका उनकी और पूजा ददलानी की तस्वीर को भारत की असली तस्वीर कहकर तारीफ भी कर रहा है। इस विवाद में कई जाने माने चेहरे भी कूद पड़े और शाहरुख की आलोचना को आड़े हाथों लिया। शिवसेना की राज्यसभा सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने ट्वीट किया, कुछ लोग ना दुआ के काबिल हैं ना दया के, उनको सिर्फ दवा की जरूरत है, मन के जहर को खत्म करने के लिए। क्या है फूंकना? मुसलमानों में यह एक आम रिवाज है। किसी की मौत पर या किसी और मौके पर भी फूंक कर दुआ पढ़ी जाती है। यह दुआ मुसलमानों के पवित्र धार्मिक ग्रंथ कुरान शरीफ की आयतें होती हैं। किसी की मौत पर पढ़ी जाने वाली दुआ में दिवंगत की आत्मा की शांति के लिए दुआ मांगी जाती है। इसके अलावा किसी की लंबी आयु, जीवन में सफलता या अन्य बातों के लिए भी दुआ पढ़ी जाती है। दुआ पढ़ने के बाद पढ़ने वाला जिस किसी के लिए दुआ करता है, अगर वो पास में होता है तो उसको सामने जाकर फूंकता है।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.